हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IGNOU के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। आप देख सकते हैं जैसा कि अभी हम IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं, जहां IGNOU के कुछ अलर्ट्स और अपडेट आपको यहां दिख रहे होंगे। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम अभी बात करें तो वो online submission of examination form है, जो कि दिसंबर 2022 के लिए फॉर्म फिलअप किया जा रहा है। अगर आप दिसंबर 2022 में एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही अनिवार्य हो जाता है कि आप लास्ट डेट से पहले दिसंबर 2022 के लिए अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को फिलअप कर लें। जिस भी सब्जेक्ट का आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं उस सब्जेक्ट के लिए एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप कर लें, ताकि आप दिसंबर 2022 में जो एग्ज़ाम होगा उसमें बैठने योग्य हो सके। क्योंकि IGNOU का यह रूल है कि अगर आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उससे पहले आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरना अनिवार्य होता है। अगर आप एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप नहीं करते तो आपको एग्ज़ाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। इस कारण से ध्यान रखें, अगर आप एग्ज़ाम फॉर्म भरते हैं तभी आप एग्ज़ाम में बैठ पाएंगे, तभी आपका एडमिट कार्ड आएगा। इन सब बातों का ध्यान रखें। अगर हम इसके लास्ट डेट की बात करें तो आप देख सकते हैं एग्ज़ाम फॉर्म की 10 नवंबर 2022, 10 नवंबर 2022 यह डेट रखा गया है, जो कि इसका लास्ट डेट है। अगर हम डिटेल में इसे देखें तो आप यहाँ देख सकते हैं 10 नवंबर 2022 इसका लास्ट डेट है, जो कि विदाउट फ़ी है। यहाँ आपको लेट फ़ी नहीं देना पड़ेगा अगर आप 10 नवंबर 2022 तक अपने एग्ज़ाम फॉर्म को फिलअप करते हैं। 10 नवंबर 2022 तक अगर आप अपने एग्ज़ाम फॉर्म को फिलअप करते हैं तो आपको कोई लेट फ़ी नहीं लगेगा। लेकिन वहीं 10 के बाद 11 नवंबर से 15 नवंबर, 11 नवंबर से 15 नवंबर के बीच अगर आप अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को फिलअप करते हैं तो आपको पर सब्जेक्ट जो कि नॉर्मली आपको दो सौ रुपये देना पड़ता है, इसके अलावा आपको ग्यारह सौ रुपये तक का पेनल्टी देना पड़ेगा। तो इस वजह से लास्ट डेट का इंतज़ार ना करें, उससे पहले अपने एग्ज़ाम फॉर्म को फिलअप कर लें। और कई स्टूडेंट के बीच यह भी गलतफहमी है या फिर यह भी कन्फ्यूज़न है कि उनका किसी से, जैसे मान लीजिए किसी ने जून 2022 में एग्ज़ाम दिया था और कुछ सब्जेक्ट के अब तक रिजल्ट नहीं आए हैं, तो वे सोच रहे हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए। देखिए, आपने जिसका एग्ज़ाम दिया है उसका रिजल्ट तो आएगा ही, अगर आपने अच्छा दिया है तो रिजल्ट अच्छा ही आएगा। अगर आपको लगता है कि आपने बहुत ही बेकार एग्ज़ाम दिया था तो आप दोबारा से उस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप कर दें और उस बीच अगर आपका रिजल्ट आता है तो उस सब्जेक्ट का आप एग्ज़ाम ना दें। और जिस सब्जेक्ट का अभी तक आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है और जिसका आप देना चाहते हैं तो उसका कम से कम एग्जामिनेशन एग्ज़ाम फॉर्म अवश्य भर लें, ताकि आप दिसंबर 2022 में एग्ज़ाम दे सकें और आपका जो ईयर है वह लेट ना हो, आपका जो सेशन है वो लेट ना हो। इस प्रकार अपने एग्ज़ाम फॉर्म को फिलअप करें इन सब बातों को ध्यान में रख करके। और रही बात अच्छे नंबर लाने की, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आप शुरुआत से पढ़ाई करें, क्योंकि एग्ज़ाम में आने वाले प्रश्नों के उत्तर अगर आप देंगे तभी आपको नंबर मिलते हैं। ऐसा नहीं है IGNOU है, डिस्टेंस है, या कोई सिंपैथी है स्टूडेंट के साथ कि IGNOU जो चेकर होते हैं वे आपको वैसे ही नंबर दे देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता। जो स्टूडेंट ऐसा सोचते हैं कि IGNOU में ऐसे ही पास कर दिया जाता है, वह बाद में पछताते हैं जब उनका रिजल्ट आता है, क्योंकि या तो फेल हो जाते हैं या फिर नंबर बहुत कम आता है। इसलिए किसी भी प्रकार की गलतफहमी में ना रहें, अभी से तैयारी करते हैं, क्योंकि एग्जाम में दिए गए प्रश्नों का उत्तर जितना अच्छा लिखेंगे उतना ही अच्छा नंबर आपको मिलेगा और जितना ही उत्तर लिखेंगे उतना ही नंबर मिलेगा। इसलिए पढ़ना अनिवार्य है, पढ़ें तभी आप एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। तो चलिए ऐसी ही जानकारी के साथ हम लगातार आपसे मिलते रहेंगे। ऐसी वीडियोस पाने के लिए, IGNOU की न्यूज़ से अपडेट होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।